हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे channel cooking style with Neha में स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कोफ्ता, और वो भी बंद गोभी का। कोफ्ता तो आपने बहुत ट्राई किया होगा, केले के बनाए होंगे, लौकी का बनाया होगा, लेकिन आज जो मैं बनाने वाली हूँ ये कोफ्ता आपने शायद ही कभी ट्राई किया हो। तो आज मैं बनाऊँगी बंद गोभी का कोफ्ता, और बिल्कुल आसान तरीके से, ना इसको उबालने का झंझट है, ना इसको पकाने का झंझट है। तो सिंपल जैसे नॉर्मली आप कोफ्ता बनाते हैं वैसे ही इसके हम महीन महीन टुकड़े कर लेंगे। और जैसे आप मंचूरियन इसका ट्राई करते हैं कि बिल्कुल फाइन चॉप आप करते हैं सब्जी को, तो उसी तरीके से इसको भी हम फाइन चॉप करेंगे। तो बंद गोभी को हमने अच्छे से धो लिया था ऊपर से, और उसके बाद हम इसको दो पार्ट में कर लेंगे और छोटे-छोटे टुकड़े करेंगे। काटने से पहले ही आप इसको अच्छे से साफ़ कर लें। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि हम इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लेंगे। और उसके बाद इस ग्लास की हेल्प से, और ग्लास आपको वही ले, लेना है जो ऊपर से थोड़ा सा शार्प हो, क्योंकि इसे जब आप सब्जियों को इस तरीके से करेंगे तो वो बहुत जल्दी हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम फाइन चॉप बिल्कुल कर लेंगे, जिससे हमें कोफ्ते बनाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि सब्जी के टुकड़े अगर बड़े-बड़े रहेंगे तो फिर कोफ्ते अच्छे से बनेंगे नहीं, वो फट जाएंगे। तो यहाँ पे हमें जो भी सब्जी लेनी है, जिसका भी बनाना है, तो वो रफली चॉप होना चाहिए। तो इस तरीके से आप देखिए कि बिल्कुल फाइन चॉप हो गया है। और अब हम इसको थोड़ा सा इसमें हम नमक लगा के रख देंगे, जिससे इसका जो पानी है, क्योंकि इन सब्जियों में पानी बहुत होता है, तो नमक लगा के हम कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे, जिससे ये पानी अपना सारा जो मॉइस्चर है वो रिलीज़ कर दे। तो हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे, ऐसे ही रख देंगे ढक के। और जब तक कि 10-15 मिनट के लिए इसका पानी रिलीज़ होगा तब तक हम अपनी आगे की तैयारी कर लेते हैं, हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमने टमाटर लिए हैं, तो सारे जो मसाले हैं जो हम पीसेंगे, ग्राइंड करेंगे, वो हमने एक ही जार में एक साथ डाल दिए हैं और एक साथ ही ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज है, हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, दो मीडियम साइज़ के हमने टमाटर लिए हैं, थोड़ा सा चार पाँच कली हमने लहसुन के लिए हैं और तीन चार हमने हरी मिर्ची लिए हैं, दो चार पाँच दाने हमने काली मिर्च के लिए हैं, दो लौंग लिए हैं और दो छोटी इलायची ली हैं, उनको हमने छील के डाल लिया है। इलायची को हमने छील के इसलिए डाला है जिससे फ्लेवर जो है वो पूरे मसाले में अच्छे से आ जाए। और इस तरीके से हम सारी चीज़ों को एक साथ ही ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ मेरी फ़ाइन प्यूरी तैयार हो गई है। इस तरीके से एक साथ सारी चीज़ें कर लेने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, एक ही साथ सारी चीज़ें ग्राइंड हो जाती हैं। तो अब हम देखते हैं कि इसका पानी रिलीज़ हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हम इसमें से कितना पानी रिलीज़ करेंगे, क्योंकि इन सब्जियों में पानी बहुत होता है और अगर आप पानी इसका नहीं निकालेंगे तो फिर आप इसके कोफ्ते नहीं बना पाएंगे, या अगर आप मंचूरियन भी बनाते हैं तो भी ये प्रोसेस अप्लाई करनी पड़ती है, क्योंकि इन सब्जियों में पानी बहुत होता है और अगर आप पानी नहीं निकालेंगे तो आप इसमें चाहे बेसन, अरारोट, मैदा जो भी आप ऐड करेंगे वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ऐड करना पड़ेगा और वो गीला ही होता जाएगा। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कितना पानी हम निकाल रहे हैं और आधी गिलास से भी ज़्यादा इसमें पानी निकलेगा।
तो इस तरीके से सारा पानी हम इसका निकाल देंगे और उसके बाद अगर आपको ये लगता है कि हमने बहुत ज़्यादा पानी निकाल दिया है और बाइंड नहीं हो रहा तो आप फिर से इसका एक दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इतना पानी नहीं निकालेंगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी कोफ्ते बनाने में या फिर मंचूरियन बनाने में। आप जो भी इसका बना रहे हैं, क्योंकि मंचूरियन भी बनता है और कोफ्ता भी आज हम बना रहे हैं तो ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से हम सारा पानी निकाल देंगे और अभी आप देखिएगा कि इसमें से कितना ज़्यादा पानी निकला है। तो यहाँ पे ये देखिए कितना ज़्यादा पानी निकला है, ये आधी गिलास से भी ज़्यादा पानी है। तो इस पानी को हम नहीं फेंकेंगे, जब ग्रेवी तैयार करेंगे तो हम उसमें इस पानी को ऐड करेंगे। तो अब हम इसका बना लेते हैं कोफ्ता। तो इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे और आप देख रहे हो कि कितनी ड्राई ड्राई मेरी बंद गोभी लग रही है। थोड़ा सा हमने जीरा डाला है, थोड़ी से हम इसमें हींग डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें किचन किंग मसाला ऐड करेंगे फ्लेवर के लिए। बाकी हल्दी वगैरह हम इसमें कुछ नहीं ऐड करेंगे। किचन किंग मसाला हमने दो छोटी चम्मच ऐड किया है, इससे ये देखने में भी अच्छे लगेंगे, कलर अच्छा आएगा और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि हल्दी वगैरह हम यहाँ पे कुछ नहीं यूज़ करेंगे। यहाँ पे हमने चार चम्मच बेसन यूज़ किया है बाइंडिंग के लिए, तो थोड़ा बहुत आप कम ज़्यादा कर सकते हैं बेसन, उतना हमें ऐड करना है जितना ये अच्छे से बाइंड हो जाए। और यहाँ पे अगर आपको ये लगे कि पानी कम है, बहुत ड्राई ड्राई लगे कि हमने इसका पानी ज़्यादा निकाल दिया है, तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अगर कम है तो आप बाहर से ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर पानी इसमें ज़्यादा हो गया तो फिर आपको बेसन बहुत ऐड करना पड़ेगा और फिर उससे जो कोफ्ते हैं वो टाइट भी हो जाते हैं और बहुत और उसका फ्लेवर भी नहीं अच्छा लगता जब बेसन की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ें ऐड कर दी थी और अच्छे से इसको मिक्स कर दिया था। यही देख रहे हैं कितनी आसानी से कितना बढ़िया कोफ्ता बन के तैयार हुआ, कितनी बढ़िया बॉल्स ये तैयार हुई हैं। और नमक हमने इसमें ऐड नहीं किया था क्योंकि नमक हम पहले ऐड कर चुके थे। तो बाकी अब हम ग्रेवी में ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने नमक नहीं ऐड किया। इस तरीके से हम सारे कोफ्ते अपने बना लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस तरीके से जब आप कोफ्ता बनाएंगे। यहाँ पे देखिए सारे मेरे कोफ्ते बन के तैयार हो गए और कितने परफेक्ट बने हैं। तो अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई में डालेंगे तेल। तेल कोई भी आप कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, हमने सरसों का तेल लिया है। इस तरीके से सारे कोफ्ते हम इसमें ऐड कर देंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कोफ्ते आप बहुत हाई फ्लेम पे मत भूनिएगा, मीडियम फ्लेम पे भूनिएगा, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो आपको ऊपर से तो लगेंगे कि ये गोल्डन हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं, लेकिन वो अंदर से कच्चे ही रहेंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा कि कोफ्ते आप मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करें, जिससे वो ऊपर से क्रिस्पी भी लगेंगे और अंदर से परफेक्ट पूरे वो पके हुए होंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो इस तरीके से सारे कोफ्ते हम अपने तल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मोस्टली जो कोफ्ते हैं ये फ्राई हो चुके हैं और स्पून की हेल्प से हम इनको बीच-बीच में पलटते रहेंगे, जिससे ये इवनली पूरे जो कोफ्ते हैं अच्छे से पक जाएं। तो इस तरीके से स्पून की हेल्प से हम इनको बराबर चलाते रहेंगे और अब आपको लग रहा है कि ये देखने में लग रहे हैं कि ये अच्छे से पक चुके हैं, कलर भी इनका देखने में लग रहा है अच्छा बढ़िया गोल्डन कलर आया है। तो अब हम इनको एक एक करके निकाल लेंगे क्योंकि बिल्कुल परफेक्ट पके हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे सारे कोफ्ते बन के तैयार हैं। तो अब हम तैयार कर लेते हैं ग्रेवी। ग्रेवी के लिए हमने वही तेल यूज़ किया है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा था तो हमने निकाल दिया है तेल को। तेल में हमने डाला है एक टीस्पून जीरा, दो टीस्पून हमने साबुत धनिया डाली है, एक लाल मिर्च डाली है और तीन से चार पत्ते हमने तेज़पत्ता डाले हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से साबुत धनिया आप डाल के देखिएगा, टेस्ट और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और तो अब हम इसमें जो हमने ग्रेवी तैयार की थी वो ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। दो छोटी चम्मच हमने इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा हम इसमें कलर के लिए डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। मिर्च को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। नमक बहुत केयरफुली ऐड करिएगा क्योंकि हमने जब कोफ्ता बनाया था उसकी बॉल्स में भी नमक ऐड किया है और उससे जो पानी निकला है उसमें भी नमक है। तो बहुत ही केयरफुली हमें ऐड करना है नमक क्योंकि पानी हम वो ग्रेवी के लिए यूज़ करेंगे। तो नमक कम हो जाए तो आप बाद में ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना हो तो इसके लिए बहुत केयरफुली आप नमक को ऐड करिएगा और अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद हम ढक के कम से कम पाँच मिनट पकाएँगे बीच बीच में चलाते रहेंगे। ढक के पकाने से ये होता है कि जो आपकी ग्रेवी है वो जल्दी तैयार हो जाएगी और बीच बीच में हम चलाते भी रहेंगे, जिससे जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे देख रहे होंगे कि साइड साइड में आपको तेल लग रहा है तो बीच बीच में चलाते रहेंगे और मसाला लगभग आपको लग रहा होगा कि ये पक गया है क्योंकि मसाले ने तेल रिलीज़ कर दिया है। साइड साइड में आपको तेल लग रहा होगा। तो अब हम इसमें थोड़ी सी ऐड करेंगे, दो टीस्पून हम इसमें मलाई ऐड करेंगे, इससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। मलाई ऐड करने से इसका क्रीमी लुक लगेगा देखने में भी और खाने में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ पे आपने देखा होगा कि हमने बहुत ही कम स्पाइसेस यूज़ किए हैं, प्याज, टमाटर, लहसुन तो ये आप नॉर्मल सब्जी में भी ऐड करते हैं। तो यहाँ पे बस हमने एक्स्ट्रा में मलाई यूज़ करी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, खाने में टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा और जो ग्रेवी का टेक्सचर होगा वो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे हम मलाई को भी अच्छे से पका लेंगे क्योंकि मलाई ऐड करी है तो उसके बाद भी हमको कम से कम दो तीन मिनट तक मसाले को पकाना है कि वो उसका जो तेल है वो रिलीज़ होने लगे, मलाई अच्छे से पक जाए। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप पहले वही ऐड करिएगा जो आपने बंद गोभी से पानी निकाला है, उस पानी को हम वेस्ट नहीं करेंगे। और उस पानी को जब आप यूज़ करेंगे ग्रेवी के रूप में तो उसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा क्योंकि वो सब्जी से निकला हुआ ही पानी है तो उसमें वैसे भी टेस्ट होता है। तो इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, उसमें टेस्ट भी होगा और बहुत सारे उसमें मिनरल्स वगैरह, विटामिन्स वगैरह होंगे तो बिल्कुल नहीं फेंकना है, ग्रेवी के रूप में हम उसको यूज़ करेंगे। और अगर फिर आपको लगता है कि पानी इसमें कम है तो हम पानी को फिर अलग से पानी और ऐड करेंगे। तो पानी आप अपनी अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, जितनी भी ग्रेवी आपको ज़रूरत हो। तो यहाँ पे हमने टेस्ट यहाँ पे हमें जितना भी पानी ज़रूरत है उतना पानी हमने डाल दिया। और पानी में जब अच्छे से उबाल आने लगेगा, पानी बॉयल होने लगेगा, तब हम इसमें कोफ्ते ऐड करेंगे। कोफ्ते आप तभी ऐड करिएगा जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाए। तो यहाँ पे देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ गया है और अब हम इसमें सारे कोफ्ते अपने ऐड कर देंगे। सारे कोफ्ते हमने इसमें ऐड कर दिए हैं और अब हम इसको कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे क्योंकि ग्रेवी जो है वो पक चुकी है। बस कोफ्ते को पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा सॉफ्ट होने में और जब कोफ्ते अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तो आपको ग्रेवी भी थिक लगेगी। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा टेस्ट के लिए जो है किचन किंग मसाला ऐड कर रहे हैं। तो आप अगर ऐड करना चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं और नहीं अगर आपका मन है ऐड करने का या आप नहीं यूज़ करते हैं तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो दो छोटी चम्मच हमने किचन किंग मसाला ऐड किया है। आप ऐड करके ज़रूर देखिएगा, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। बाकी कोई मसाला हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और धीमे धीमे पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे कि जब कोफ्ते जो है अच्छे से भीग जाएंगे तो ग्रेवी आपको ऑटोमेटिक जो है वो थिक लगने लगेगी। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ग्रेवी थिक लग रही है, कोफ्ते भी आपको देखने से लग रहा होगा कि ये कितनी अच्छे से सॉफ्ट हुए हैं, बहुत अच्छे, मतलब कोफ्ते सच में बहुत अच्छे से बन, बहुत अच्छे बने थे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने थे, बिल्कुल भी टाइट नहीं थे। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब बेसन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो कोफ्ते जो है वो टाइट हो जाते हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा। जिस तरीके से हमने बनाया एक बार इस तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको फ्लेवर बहुत अच्छा लगेगा। देखने में लग रहा है कि कोफ्ते बहुत अच्छे भीगे हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कोफ्ते जो है वो टाइट हो जाते हैं, अच्छे से भीगे नहीं होते। जब उनकी बॉल्स अच्छे से नहीं बनी होती तो फिर वो टाइट हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि जो इसकी ग्रेवी तैयार हुई है वो कितनी अच्छी देखने में क्रीमी इसका लुक लग रहा है। और आपने देखा कि हमने इसमें बहुत ज़्यादा स्पाइसेस नहीं यूज़ किए हैं। ये देखिए ग्रेवी का आप टेक्सचर देखिए कि जैसे होटल में ग्रेवी मिलती है, बिल्कुल इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल वैसा ही। और खाने में सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी टेस्टी थे। आप ये सोच रहे हैं कि बंद गोभी का कोफ्ता है, खाने में टेस्ट अच्छा नहीं होगा, लेकिन आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको टेस्ट बहुत अच्छा। इसको आ, कई लोगों को हमने देखा कि ये कोफ्ते जो बनाते हैं वो बॉयल करके बनाते हैं, तो आप बॉयल करने में तो बहुत ही ज़्यादा प्रोसेस हो जाती है। पहले इसको चॉप करके बॉयल करिए, उसके बाद उसका पानी निकालिए, फिर आप बनाइए। और ये बहुत ही ईजी वे है कोफ्ते को बनाने का। आप ऐसे ही जैसे सब्जी बनाते हैं उसको फाइन चॉप करिए और उसके कोफ्ते बना लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती बनाने में। और इसका लुक तो आप देखिए, बहुत सच में बहुत टेस्टी बने थे। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, अगर आपको अच्छा लगे तो आप बार बार ट्राई कर सकते हैं, ना अच्छा लगे तो आप ट्राई मत करिएगा, लेकिन आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।
आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट में हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए जिससे और भी लोगों तक ये वीडियो पहुँचे। और अगर चैनल पर नए हो या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो भाई सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसी तरीके की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी। तो thanks for watching, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।